क्या कोई सैनिक मृत्यू पश्चाद भी अपनी ड्यूटी कर सकता है। कि ऐसा पिछले 45 सालों से लगातार हो रहा है। उन सब का मानना है कि पंजाब रजिमेंट के जवान हरबजन सिंग की आत्मा पिछले 45 सालों से लगातार देश की सीमा की रक्षा कर रही है। सैनिकों का कहना है कि हरबजन सिंग की आत्मा चीन की तरफ से होने वाले हर खत्रे के बारे में पहले ही उन्हें आगाह कर देती है और यदि भारतिय सैनिकों को चीन के सैनिकों की कोई भी मुव्मेंट पसंद नहीं आती तो उसके बारे में वो चीन के सैनिकों को पहले ही बता देते हैं ताकि बात ज्यादा ना भिगड़े और मिल जुलकर बाचीज से उसका हल निकाला जा सके आप चाहें इस पर यकीन करें या ना करें पर खुद चीन ही सैनिक भी इस पर विश्वास करते हैं और इसलिए भारत और चीन के बीच होने वाली हर फ्लैग मीटिंग में हर्भजन सिंग के नाम की एक खाली कुर्सी भी लगाई जाती है ताकि वो मीटिंग अटेंड कर सकें दोस्तों आप जान लेते हैं कि आखिर कौन थे बाबा हर्भजन सिंग बाबा हर्भजन सिंग का जन 30 अगस्त 1946 को जिला गुजरा वाला में हुआ था जो की वर्तमान में पाकिस्तान में है हर्भजन सिंग 24-वी पंजाब रेजिमेंट के जवान थे जो की 1966 में भारतिय सेना में भरती हुए थे परमात्र दो साल की नौकरी करके 1968 में सिक्किम में एक दुरखटना में मारे गए और तीन दिन तक तलाश करने के बाद भी जब उनका शव नहीं मिला तो उन्होंने खुद अपने एक साथी के सपने में आकर अपने शव की जगा बताई सवेरे सैनिकों की एक टुकडी जब उनके शव को ढूणने निकली तो उनका शव ठीक उसी जगा पर मिला जहां पर हरबजन सिंग ने बताया था बाद में उनका अंतिम संसकार पूरे राज के सम्मान के साथ किया गया हरबजन सिंग के इस चमतकार के बाद साथी सैनिकों में उनकी आस्था बढ़ गई और उन्होंने उनके बंकर को एक मंदिर का रूप दे दिया हलकि बाद में जब उनके चमतकार बढ़ने लगे और वो विशाल जन समू की आस्था का केंदर बन गए तो उनके लिए एक नए मंदिर का निर्मान किया गया जो कि बाबा हरबजन सिंग मंदिर के नाम से जाना जाता है ये मंदिर गैंग टॉक में जललपा दर्रे और नाथुला दर्रे के बीच 13,000 फीट की उचाई परिस्थित है पुराना बंकर वाला मंदिर इससे 1000 फीट ज्यादा उचाई परिस्थित है मंदिर के अंदर बाबा हरबजन सिंग की एक फोटो और उनका सामान रखा है बाबा हरबजन सिंग अपनी मिर्त्यू के बाद से लगातार आज भी अपनी ड्यूटी देते आ रहे हैं इसके लिए उन्हें बाकायदा तनख्वा भी दी जाती है आज भी सेना में उनकी एक रैंक है निया मनुसार उनका प्रोमोशन भी किया जाता है यहां तक कि उन्हें कुछ साल पहले तक दो महिने की चुट्टी पर गाउं भी भेजा जाता था इसके लिए ट्रेन में सीट रिजर्व कराई जाती थी और तीन सेनिकों के साथ उनका सारा सामान उनके गाउं भेजा जाता था तथा दो महिने पूरे होने पर फिर वापस सिक्किम लाया जाता था जिन दो महिने बाबा चुट्टी पर रहते थे उस दोरान पूरा बॉर्डर हाय अलर्ट पर रहता था क्योंकि उस वक्त सेनिकों को बाबा की मदद नहीं मिल पाती थी लेकिन बाबा का सिक्किम से जाना और वापस आना एक धार्मिक आयोजन का रूप लेता जा रहा था जिसमें की बड़ी संख्या में जनता इकटी होने लगी थी कुछ लोग इस आयोजन को अंधविश्वास को बढ़ावा देने वाला बांते थे इसलिए उन्होंने अधालत का दर्वाजा खट-कटाया क्योंकि सेना में किसी भी प्रकार के अंधविश्वास की मना ही होती है लिहाजा सेना ने बाबा को चुट्टी पर भीजना बंद कर दिया अब बाबा साल के बारा महीने चुट्टी पर ही रहते हैं मंदिर में बाबा का एक कमरा भी है जिसमें प्रति दिन सफाई करके बिस्तर लगाये जाते हैं बाबा की सेना की वर्दी और जूते रखे जाते हैं कहते हैं कि रोज बुनह सफाई करने पर उनके जूतों में कीचड़ और चद्दर पर सिल्वटें पाई जाती हैं बाबा हर्बजन सिंग का मंदिर सैनिकों और लोगों दोनों की ही आस्थाओं का केंद्र है इस इलाके में आने वाला हर नया सैनिक सबसे पहले बाबा के मंदिर में मत्था टेकने जाता है इस मंदिर को लेकर यहां के लोगों में एक अजीब सी मानेता ये है कि यदि इस मंदिर में बोतल में पानी भग कर तीन दिन के लिए रख दिया जाए तो इस पानी में चमतकारिक औशधिय गुणा आ जाते हैं इस पानी को पीने से लोगों के रोग मिट जाते हैं इसलिए इस मंदिर में नाम लिखी हुई बोतलों का अंबार लगा रहता है ये पानी 21 दिन के अंदर प्रियोग में लाया जाता है और इस दौरान मासाहर और शराब का सेवन निशेध होता है दोस्तों इसी तरह की इंट्रस्टिंग और इंफरमेटिव वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल हिस्टोरिक हिंदी को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें